क्या दोस्तों आप भी अपने मोबाइल के रिंग टोन पर कोई सोंग सेट करना चाहते हैं आपने कोई सोंग डाउनोड करके रखा है अपने मोबाइल में और उसको आप अपनी जो रिंग टोन है मोबाइल की उस पर सेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो का एड़े तक देख तो मैं आपको mobile की screen पर लेकर चालता हूं और वहां पर आपको बताता हूं कि कैसे आपको ringtone पर sound को set करना है तो guys मैं अभी mobile की screen पर हूँ और मुझे अपने mobile की जो ringtone है उसमें कोई गाना set करना है तो guys इसके लिए मुझे जाना पड़ेगा settings में settings में जाने के बाद में guys यहां पर आप देख सकते हो बहुत सारे options मेरे सामने open हो जाएंगे यहां पर हमें sound and vibration का option मिलेगा उपर नीचे आपको कहीं भी मिल सकता है तो sound and vibration के option को आपको यहां से find कर लेना है और उसके बाद में guys इसको open कर लेना है तो guys आपको नीचे की और scroll करना है और नीचे आपको ringtone का एक option मिल जाएगा ringtone यह लिखा हुआ आपके सामने आएगा तो यहां पर guys इसको आपको ढूंड लेना है और यहां पर आपको इस पर click करना है क्लिक करने के बाद में sim 1 और sim 2 दोनों sim आपके सामने दिखा देगा यहांने sim 1 में जब call आएगा तब आपको कौन सी ringtone सुनाई दे और sim 2 में जब call आए तब आपको कौन सी ringtone सुनाई दे तो आप अलग-अलग भी set कर सकते हो यह फिर आप चाहो तो same जो ringtone है वो भी select कर सकते हो तो यहां पर मुझे sim 1 में select कर लिए है तो मैं इस पर click कर देता हूँ उसके बाद मैं guys यहां पर default में जो है its realme जो ringtone है वो select की हुई है यहां पर realme के mobile में बहुत सारी ringtone हमें मिल जाती है तो हम इन में से भी कोई select कर सकते है और अगर आपको एक गाना select करना चाहते हो अपने ringtone पर set करना चाहते हो आपने download कर रखा है तो आपको यहां पर guys उपर select from files का option मिल जाएगा इस पर आपको click करना है तो आपके mobile में जितने भी गाने हैं जितने भी songs हैं कर लेना है आपके सामने select का option मिल जाएगा select करने के बाद में आपको back चले जाना है तो यहां पर आप देख सकते हो select from files के निचे टोबू roots जो गाने का नाम हो आचुका है अब आपको फिर से back चले जाना है तो sim 1 में आप देख सकते हो यह जो ringtone है वो select हो चुकी है अब sim 2 में भी आपको इसी तरीके से select from files पर click करके और उसको यहां से select कर लेना है तो यह जो ringtone है वो आपके sim 2 पर भी set up हो चुकी है तो गाईज इस तरीके से आप भी किसी भी mobile की ringtone पर song या फिर कोई भी ringtone जो आप चाहे सेट कर सकते हो तो आप गाईज यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब रहते हुए बेल आपको भी जरूर प्रेक्स कर लेना मैं मित्ता हूं गाईज आपको next interesting वीडियो है तब तक कि ले गाईज keep smiling and keep watching